Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हमारे 10th standard के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो पार्ट टू होता है, जिसका नाम है दोस्तों साइंस पार्ट टू का चैप्टर नंबर सिक्स आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, जो कि हमने ऑलरेडी स्टार्ट किया था, जिसका नाम है दोस्तों animal Classification. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो आज का जो वीडियो है बहुत ही खास होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम एनिमल्स के जो ग्रेड के ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, यानी कि ग्रेड के जो क्लासिफिकेशन होते हैं, वो किस तरह से करते हैं वो हम आज आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को एंड तक जरूर से देख लेना दोस्तों। और उसके अलावा जो बाकी के सब्जेक्ट्स है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और आपके जो पॉलिटिकल साइंस है और साथ ही में जो हमारे साइंस है और मैथ्स है, उसके जितने भी वीडियो है हमने प्लेलिस्ट के अंदर डाल के रखा हुआ है। अलग अलग सब्जेक्ट्स के अलग अलग प्लेलिस्ट हमने तैयार किया हुआ है, आपको बस देखना है। बहुत ही लंबा प्लेलिस्ट है, आप देखोगे ना स्क्रॉल करते करते आपको हर चीज दिख जाएगा। तो प्लीज जाइए अच्छे से देखिए और जो भी चैप्टर आप पढ़ना चाहते हो हर चीज अवेलेबल है दोस्तों। तो दबा के पढ़ाई की शुरुआत कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आप लोग जब तक पढ़ोगे और बहुत ही अच्छा कंटिन्यूस जब पढ़ोगे तो बहुत ही अच्छा कंसेप्चुअल नॉलेज जो है वो क्लियर हो जाएगा आपका, ठीक है। तो ध्यान से देख लेना। और इसके अलावा जो बाकी के हमारे जो चैनल्स है, जिसका नाम है J R talks and J R blogs, उसको भी जरूर से विजिट कर लेना और चैनल पसंद आएगा तो subscribe कर लेना, क्योंकि वहां पे आप लोग के सपोर्ट की जरूरत काफी ज्यादा है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं, जो कि हमारा होने वाला है animal Classification का। तो हेडिंग डाल देते हैं सबसे पहले, that is the criteria for the new system of classification. Already हमने दो तरीके की क्लासिफिकेशन देखा था। एक नॉर्मल तरीका था जिसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म, यूकैरियोट्स और प्रोकैरियोट्स के बेस पे कैसे क्लासीफाई होते हैं, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था। और फिर हमने नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताया था कि किस प्रकार Chordata and non Chordata, chordates and non chordates के कैटेगरी में कैसे डिवीजन होता है, क्लासिफिकेशन होता है, ये भी हमने डिस्कस किया था। और आज लेक्चर नंबर थ्री है, इसमें हम एक नया तरीका देखेंगे, that is a new criteria, that is new criteria for animal classification. और ये जो तरीका है काफी ज्यादा डिफरेंट है और इसी के बेस पे ज्यादा से ज्यादा जो एनिमल है उसको क्लासीफाई किया गया है। तो new criteria for animal classification, तो ये क्या है, आज इसको हम लोग पूरा डीप में देखने वाले हैं। तो वीडियो हो सकता है थोड़ा सा लंबा हो जाए, लेकिन आपको ये पूरा आज देख के ही जाना है, कंप्लीट करके जाना है, तो ही आपको समझेगा। तो सबसे पहला जो तरीका है वो है दोस्तों ग्रेड्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। नंबर वन अगर मैं बात करूं A, that is grades of organisation. अब ये जो ग्रेड्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है इसमें भी बहुत सारे हैं, इसमें भी बहुत सारे ग्रेड्स आते हैं। तो सबसे पहला जो ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो यहां पे हमें पढ़ना है वो है दोस्तों यहां पे प्रोटोप्लाज्मिक, प्रोटोप्लाज्मिक ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। अब ये होता क्या है ये मैं आपको बताऊंगा, तो पहले लिख देता हूं मैं प्रोटोप्लाज्मिक, प्रोटोप्लाज्मिक ग्रेड Organisation, protoplasmic grade of organisation. अब ये एग्जैक्टली है क्या, थोड़ा सा समझो, ध्यान से समझो कि इसका डेफिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू बोलूं कि अगर किसी भी बॉडी ऑर्गेनाइजेशन किसी भी यूनिसेलुलर एनिमल का अगर होता है, मैं क्या बात कर रहा हूं कि अगर किसी भी एनिमल का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन यूनिसेलुलर, ठीक है ना, यूनिसेलुलर एनिमल्स का अगर होता है तो वो टाइप का जो क्लासिफिकेशन बेस रहेगा वो रहेगा हमारा प्रोटोप्लाज्मिक ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। अब इसका मतलब क्या हुआ, थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूं। देखो डेफिनेशन तो मैंने आपको बता दिया कि body organisation of unicellular animals is referred as the protoplasmic body organisation. अब इसमें होता क्या है, तो लेट्स सपोज कोई भी एक यूनिसेलुलर के एग्जांपल को कंसीडर करते हैं। लेट्स सपोज मैं ले लेता हूं यहां पे पैरामीशियम, ठीक है ना, एक पैरामीशियम, या फिर चलो अमीबा ले लेता हूं, पैरामीशियम जाने दो, मैंने एक ले लिया अमीबा। ये क्या है, अमीबा है। अमीबा का कोई फिक्स शेप नहीं होता, आपको पता ही है। For example this is a amoeba, आपको पता ही है अमीबा क्या होता है, this is a amoeba. Amoeba क्या होता है, एक यूनिसेलुलर, सिर्फ और सिर्फ सिंगल सेल, एक सेल से बना है, इसको हम देख भी नहीं पाते, उसको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ती है क्योंकि ये बहुत छोटे होते हैं, करेक्ट है। तो ये जो है ना वो सिर्फ एक ही सेल से बने हुए, सिर्फ और सिर्फ एक ही सेल से बने, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं। पूरा कंसिस्ट क्या होता है, प्रोटोप्लाज्म का होता है। तो इनका जो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब बॉडी के बनाने का जो तरीका है, बनावट जो है इनकी बॉडी की, वो एक प्रोटोप्लाज्मिक ऑर्गेनाइजेशन है, इसीलिए इसका जो नाम रखा गया है वो रखा गया है protoplasmic grade of organisation. Clear है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि यार ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। तो ये था यूनिसेलुलर के लिए हमारा पहला टाइप का ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम लोग बोलते हैं प्रोटोप्लाज्मिक ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। अब एक और ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, एक और है, बहुत ही ज्यादा फेमस है और बहुत ही ज्यादा ये चीज लोग मानते हैं। पहला तो आपको समझ में आ गया, वैसे ही और तीन चार हम लोग को पढ़ने हैं, यानी ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के अंदर तीन चार पढ़ने हैं, तो ये एक खत्म होगा। फिर वैसे और टाइप के क्लासिफिकेशन है, जैसे मैंने बोला कि ये चैप्टर जो है animal Classification, ये कोई ऐरा गैरा चैप्टर नहीं है, ये ऐसा चैप्टर है जिसमें आप क्लासिफिकेशन के अंदर क्लासिफिकेशन और उसके भी क्लासिफिकेशन और उसके भी क्लासिफिकेशन अंदर के अंदर घुस जाएंगे, और मैं बोलते बोलते भी थक जा रहा हूँ क्लासिफिकेशन को, ठीक है। तो आप समझ रहे हो दोस्तों कितना ज्यादा डीप में ये चैप्टर आपको दिया रहा है, और उतने ही डीप और कंसेप्चुअल नॉलेज के साथ हम आपको एक एक चीज बारीकी से बता रहे हैं। तो पहला प्रोटोप्लाज्मिक ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हो गया। दूसरा जो ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन है उसका नाम है दोस्तों यहां पे सेल्यूलर ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, इसका नाम है सेल्यूलर, सेल्यूलर ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है ना, ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, सेल्यूलर ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन। अब यहां पे एक चीज है, देखो एस का स्पेलिंग यहां पे जेड आएगा, ठीक है ना, जेशन मतलब जेड वाला, ठीक है ना, इसमें हमेशा मुझे कंफ्यूजन होता था पहले भी एस और जेड में, ठीक है। तो दैट इज ऑर्गेनाइजेशन. ऑर्गेनाइजेशन मतलब क्या होता है, एक तरीके से ऑर्गेनाइज करना, ठीक है ना। और एक ऑर्गेनाइजेशन एस वाला जो होता है उसको बोलते हैं संस्था, मतलब किसी भी चीज का ऑर्गेनाइजेशन होता है ना, जैसे कोई संस्था होती है, चिल्ड्रन के एडॉप्शन सेंटर होते हैं, ऐसे बहुत सारी चीजें होती है, उसको ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं। ये ऑर्गेनाइजेशन अलग है। तो सेल्यूलर ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन इसमें क्या है, अब नाम से थोड़ा बहुत आपको पता चलना चाहिए सेल्यूलर ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन ये खासकर ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन ऐसा है जिसमें मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, यानी कि मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म जो होते हैं उसके अंदर जो ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन रहेगा वो ये वाला रहेगा, दैट इज सेल्यूलर ग्रेड का रहेगा। एग्जांपल के तौर पे अगर कंसीडर किया जाए that is phylum Porifera, example इसका पोरीफेरा जो होते हैं, जो मैंने आपको बताया था, आपको याद होगा लेक्चर नंबर टू में हमने डिस्कस किया था, जो नॉन कॉर्डेट्स होते हैं वो दस फाइलम में डिवाइडेड है। फाइलम पोरीफेरा, फिर क्निडारिया, ठीक है ना, फिर सिलेंट्रेटा, प्लेटीहेलमिन्थिस, आर्थ्रोपोडा, ठीक है ना, ऐसे बहुत सारे दस मैंने बताए थे। तो उसमें से जो फाइलम पोरीफेरा जो होता है वो एक ये रहता है, मतलब स्पॉन्ज जैसा दिखने में होता है, ठीक है ना, स्पॉन्ज होता है ना, मैं डायग्राम तो नहीं बना सकता, ठीक है, तो वो स्पॉन्ज जैसा दिखने में होता है यहाँ पे। एंड उसका जो स्ट्रक्चर होता है उसके अंदर मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स, मतलब मल्टी सेलुलर होता है, उसमें मोर देन वन सेल्स हो सकते हैं। तो ऐसे टाइप के ऑर्गेनिज्म का जो स्ट्रक्चर होता है, जो ग्रेड होता है, वो होता है सेलुलर ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन। क्लियर है, ये चीज आपको याद रखना है। और एक और चीज होता है कि ये मल्टी सेलुलर तो है, ठीक है, इसमें क्या रहेंगे, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में रहेंगे, एक कंडीशन है इसमें। जैसे मैंने बोला कि ऊपर जो प्रोटोप्लाज्मिक था वो यूनिसेलुलर में था, वैसे ये मल्टी सेल्यूलर तो है, लेकिन इसके अलावा एक और कंडीशन रहेगा, मल्टी सेल्यूलर होने के बावजूद भी इसके अंदर कोई भी टिश्यूज का फॉर्मेशन नहीं होना चाहिए, टिश्यूज आर नॉट फॉर्म. मतलब जैसे कि आपको पता है कि जब सेल्स होते हैं और एक सेल्स से ज्यादा जब रहेंगे तो जब सब बहुत सारे सेल्स मिलते हैं तो वो क्या बन जाते हैं, टिश्यूज बन जाते हैं। ये हमने ऑलरेडी डिस्कस बहुत पहले किया हुआ है और ये सबसे बेसिक रूल है बायोलॉजी का। बायोलॉजी सब्जेक्ट है ना ये, आप जो साइंस पढ़ रहे हो ये जो पार्ट है, ये चैप्टर है, जो बायोलॉजी वाला चैप्टर है, तो यानी कि एक बेसिक रूल हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है कि एक सेल सिंगल होता है लेकिन बहुत सारे सेल जब इकट्ठा हो जाते हैं तो वो टिश्यू बन जाता है। तो पहला जो था ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ये प्रोटोप्लाज्मिक था, यानी एक ही सेल था, यूनिसेलुलर था, एक ही सेल रहेगा तो मतलब टिश्यू बनने का तो सवाल ही नहीं। लेकिन ये जो सेलुलर ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन है जिसका एग्जांपल मैंने पोरीफेरा बताया, उसमें मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में ये ग्रेड फॉलो होगा, लेकिन मल्टी सेलुलर भी ऐसे मल्टी सेलुलर होने चाहिए जिसमें टिश्यूज ना बने, मतलब इन शॉर्ट बहुत ज्यादा सेल्स नहीं रहेंगे, होंगे भी तो ज्यादा से ज्यादा दो या चार सेल्स होंगे, उससे ज्यादा नहीं होंगे, क्योंकि बहुत कम सेल्स रहेंगे तो वो टिश्यूज नहीं बना पाते। तो ये ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जैसे पोरीफेरा एग्जाम्पल है इसका, जिसमें टिश्यूज नहीं बनता है। तो ये जो ऑर्गेनाइज ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं, ये जो जीव होते हैं, वो सेलुलर ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन फॉलो करते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो ये हो गया इसका एग्जांपल आपको याद रखना है पोरीफेरा। पहले वाले का एग्जांपल मैंने ऑलरेडी बताया हुआ था आपको, अमीबा लिख सकते हो आप लोग, अमीबा, पहले वाले का अमीबा, दूसरे वाले का पोरीफेरा, ठीक है। अब एक और ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, थर्ड वन, थर्ड कैटेगरी का जो ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, इसका नाम है दोस्तों टिश्यू ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो अब ये क्या होता है, टिश्यू ग्रेड क्या होता है? आपने दो देख लिया, प्रोटोप्लाज्मिक देख लिया, सेलुलर देख लिया, अब ये टिश्यू ग्रेड क्या होता है इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। बहुत ही मजेदार है, धीरे धीरे सब में जाएंगे और धीरे धीरे सब खत्म करेंगे, टेंशन मत लेना आप लोग, ठीक है। बस आप लोग ध्यान से देखते रहो तभी आपको ये चीज समझ में आएगा। तीसरा जो है वो है tissue grade organisation, tissue grade organisation. अब ये टिश्यू ग्रेड जो ऑर्गेनाइजेशन है दोस्तों, ये एग्जैक्टली है क्या? अब जैसे हमने एक चीज इसमें डिस्कस किया कि मल्टी सेलुलर होते, तो यहां पे भी सेम क्या होगा, ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में ही प्रेजेंट होगा, यानी कि ये टाइप का ऑर्गेनाइजेशन जो होगा वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर होगा। लेकिन इसमें कंडीशन ये है कि ये जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होंगे वो बनाएंगे टिश्यूज, मतलब इसके अंदर टिश्यूज प्रेजेंट होगा। समझ में आ रहा है दोस्तों, बहुत सिंपल सा लॉजिक है याद रखने के लिए। पहला यूनिसेलुलर, देखो मैं रिपीट भी कराते जा रहा हूं ताकि आपको हर चीज याद रहते जाए, ठीक है। यूनिसेलुलर, ये मल्टीसेलुलर लेकिन विदाउट टिश्यू, ये मल्टीसेलुलर लेकिन विथ टिश्यू, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल जो है, इसका बेस्ट एग्जाम्पल होता है दोस्तों, ये है फाइलम क्निडारिया। क्निडारिया मतलब आपको मैंने बताया था सेकंड फाइलम आता है पोरीफेरा के बाद क्निडारिया, तो उसमें जितने भी एनिमल्स रहेंगे, एग्जाम्पल है इसका, एग्जाम्पल फाइलम क्निडारिया। तो क्निडारिया टाइप के फाइलम के अंदर जितने भी एनिमल्स आ जाएंगे वो कौन सा ग्रेड फॉलो करेंगे, टिश्यू ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन को फॉलो करेंगे, ठीक है। समझ में आ गया, ये था हमारा तीसरा। और एक चौथा है ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन की बात करें जो हम लोग पढ़ रहे हैं अभी, उसमें एक और टाइप का ऑर्गेनाइजेशन होता है जो कि होता है दोस्तों टिश्यू ऑर्गन ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन। एक के अंदर एक घुसते जा रहा है, अब देखो टिश्यू ऑर्गन ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ये हो गया। अब चौथा फोर्थ टाइप का ग्रेड है यहां पे, that is tissue organ grade organisation. अब देखो ये बहुत मजेदार है, ये बहुत मजेदार है। देखो यहां पे तो जैसे मैंने डिस्कस किया, ये मल्टीसेलुलर था लेकिन विदाउट टिश्यू, इसमें टिश्यू नहीं बन रहे थे। ये मल्टीसेलुलर था लेकिन इसमें टिश्यू बन रहे थे, लेकिन ये भी मल्टीसेलुलर है, ये भी क्या है, मल्टीसेलुलर होगा, यानी कि मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में ही होंगे, मल्टीसेल्युलर मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में ही होंगे, टिश्यूज भी बनाएंगे, लेकिन ये ऐसे टिश्यूज बनाएंगे कि वो टिश्यूज का बन जाएगा ऑर्गन। क्योंकि आपको एक चीज पता है दोस्तों, सेल से ही टिश्यूज बनते हैं, बहुत सारे सेल जब इकट्ठा हो जाते हैं तो टिश्यू बनते हैं, एंड बहुत सारे टिश्यूज जब इकट्ठा हो जाते हैं तो ऑर्गन बन जाता है, ये तो आपको पता ही है ना। तो इन शॉर्ट ये ऐसे टाइप के ऑर्गेनिजम्स रहेंगे जिसमें मल्टीसेलुलर तो वो है, लेकिन वो मल्टीसेलुलर होने के वजह से इनका टिश्यूज बहुत बन रहा है, एंड टिश्यूज जब बनेगा बहुत सारा तो क्या बन जाएगा, इसमें ऑर्गन बन जाएगा। यानी कि इन शॉर्ट ये टाइप के एनिमल्स के अंदर ऑर्गन बनेगा, आंख नाक मुंह जो होगा वो ऑर्गन्स बनेगा। तो इसीलिए ये टाइप के एनिमल्स क्या फॉलो करते हैं, टिश्यू ऑर्गन, यानी टिश्यू भी है और ऑर्गन बन रहा है उससे, इसीलिए टिश्यू ऑर्गन ऑर्गेनाइजेशन फॉलो कर रहे हैं। और ये टाइप के जो एग्जांपल्स होते हैं, best example is flat worms, ठीक है, फ्लैट वर्म्स जो होते हैं ना, ठीक है, फ्लैट वर्म्स आपके पता है आपके पेट में, पेट में मतलब आपके नहीं हमारे भी पेट में, सबके पेट में ना फ्लैट वर्म्स होते हैं, टेप वर्म्स होते हैं, आपको पता है जो कीड़े हम लोग बोलते हैं ना, हमारे पेट में कीड़े हो गए, जो हम लोग खाते हैं कुछ भी तो वो कीड़े बन जाते हैं, ठीक है। इसीलिए हम लोग को साल में एक बार वो कीड़े मारने की जो दवाई होती है, नॉट दैट कीड़े मारने वाला, वो प्रॉपर एक दवा होती है जो हमें खाना चाहिए, जैसे प्रोबायोटिक ड्रिंक्स होते हैं, आपने सुना होगा, वो हम लोग पीते हैं पेट साफ करने के लिए, तो वैसे ही समझ लो। तो ये जो फ्लैट वर्म्स होते हैं वो ये कैटेगरी में आते हैं क्योंकि उनके पास टिश्यूज भी होते हैं और ऑर्गन्स भी उससे बन जाते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि यार ये चीज आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा पहला पहला ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि जो हम लोग न्यू क्राइटेरिया जो पढ़ रहे हैं, जो हमारा मेन हेडिंग है new criteria for animal classification, उसका हमने पहला कैटेगरी पढ़ा है अभी, पहला यानी कि ग्रेड्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें चार अलग अलग ग्रेड्स होते हैं। क्लियर है? उम्मीद करता हूं कि पहला आपको समझ में आ रहा है, लेकिन अभी खत्म नहीं हुआ है, ऐसे पांच पढ़ने हैं टोटल। तो अभी आ रहे हैं हम लोग सेकेंड Method of animal classification, जो दूसरा तरीका है वो क्या है? तो जो दूसरा जो तरीका है दोस्तों उसका नाम है बॉडी सिमेट्री। मतलब बॉडी सिमेट्री के आधार पे, बॉडी के आधार पे हम किस तरह से क्लासिफाई कर पाएंगे एनिमल्स को। तो ये हम रफ करते हैं और चलते हैं बी की तरफ। ए हो गया, अभी अभी बी की तरफ जाएंगे। ओके, उम्मीद कर रहा हूं दोस्तों आप लोगों को ये चीज समझ में आ रहा होगा। और इतना डीप में जा रहा हूं कि यार आप लोग जो अभी से अगर ये सब चीज पढ़ लोगे ना तो लगभग ये चीज ना ट्वेल्थ तक आपको काम आएगा। इतना ज्यादा डीप में कंसेप्चुअल नॉलेज देने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है दोस्तों। क्योंकि जैसे मैंने बोला हमारे चैनल का एक ही मकसद है आप लोग को बेस्ट से बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन देना और कंसेप्ट प्रोवाइड करना, जो आप लोग कम स्टैंडर्ड में, छोटे स्टैंडर्ड से ही पढ़ के बड़े स्टैंडर्ड तक आपको याद रह जाए। क्योंकि ऐसा होता है बहुत सारे लोग गलती ये करते हैं कि चलो छोटे स्टैंडर्ड में वो कैसे भी पढ़ लेते हैं, 10th तक इलेवंथ तक कैसे भी पढ़ लेते हैं, ट्वेल्थ में जब आता है बहुत सारे बेसिक कंसेप्चुअल वाली चीज आता है तो उनको कुछ पल्ले ही नहीं पड़ता है, कुछ समझ में ही नहीं आता है, क्योंकि आपने पहले नहीं पढ़ा होता है ठीक से। तो आज यानी कि आज नहीं यार, जब से चैनल शुरू किया है हमने तब से हमारा मेन मकसद वही है कि आपको एकदम कंसेप्ट के साथ पढ़ा है, तो वही हमारा मकसद है। तो अभी ए हो गया हमारा, अब बी की तरफ जाते हैं। तो बी का जो कैटेगरी है वो है बॉडी सिमेट्री, यानी बॉडी के आधार पर, बॉडी के सिमेट्री के आधार पे किस प्रकार एनिमल्स को क्लासिफाई किया जाता है। और इसमें भी जो है कैटेगरी वो है तीन कैटेगरी, ठीक है। तो बॉडी सिमेट्री के सबसे पहले हिसाब से अगर मैं बात करूं वो है असिमेट्रिकल बॉडी। पहला जो कैटेगरी है वो है असिमेट्रिकल बॉडी, असिमेट्रिकल बॉडी। अब इसका मतलब क्या होता है? असिमेट्रिकल मतलब नाम से थोड़ा बहुत पता चल जाएगा। आपने ज्योमेट्री पढ़ा है क्या दोस्तों? आप 10th में आ गए हो, आपने नाइन्थ में ज्योमेट्री पढ़ा, 10th में ज्योमेट्री पढ़ा, तो उसमें सिमेट्री वर्ड सुना होगा, जरूर से सुना होगा यार, हो ही नहीं सकता आपने नहीं सुना होगा। तो सिमेट्री का मतलब ये होता है कि अगर कोई भी एक चीज है, कोई भी एक चीज है, इसको अगर मैं ऊपर से मतलब बीचों बीच से काट लूं तो लेफ्ट वाला हिस्सा और राइट वाला हिस्सा ये दोनों के दोनों सेम दिखे, उसको बोलते हैं सिमेट्री होना, सिमेट्रिकल होना। क्लियर है, समझ में आ रहा है क्या बताने की मैं कोशिश कर रहा हूं कि अगर हम कोई भी ऑब्जेक्ट को बीचों बीच से काटते हैं तो उसका जो लेफ्ट वाला हिस्सा है और जो राइट वाला हिस्सा है वो एकदम सेम सेम दिखे, उसको बोलते हैं सिमेट्रिकल होना। तो ये जो हम पढ़ रहे हैं वो है असिमेट्रिकल, मतलब सिमेट्रिकल नहीं होना। तो ऐसे कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ऐसे कुछ जीव जंतु होते हैं दोस्तों, जिसको अगर हम बीच से काटें तो वो सेम सेम नहीं दिखेंगे दोनों साइड। तो ऐसे कौन से होते हैं? यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे अमीबा पहला जो है, इसका एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं, असिमेट्रिकल जो बॉडी है इसका जो एग्जाम्पल मैं ले रहा हूं यहां पे वो है अमीबा, ठीक है ना, अमीबा हो गया। फिर और भी बहुत सारे हैं, जैसे कि अमीबा के अलावा है पैरामीशियम्स, ठीक है ना, पैरामीशियम्स जो होते हैं, पैरामीशियम्स एक्सेट्रा लिख देता हूं यहाँ पे क्योंकि और भी बहुत सारे होते हैं, लेकिन कंसीडर करते हैं अमीबा को। तो लेट्स सपोज ऐसा कुछ होता है शेप अमीबा का, टेढ़ा मेढ़ा कुछ भी हो सकता है, ठीक है। इसमें बहुत सारी चीजें होती हैं, जैसे कि आपको पता है सूडोपोडिया होता है, उनके ऑर्गन्स होते हैं बहुत सारे, सूडोपोडिया होता है, ऐसे बहुत सारी चीजें होती है। तो लेट्स सपोज अगर मैं यहां से इसको कट करता हूं बीच में से, तो क्या मुझे आप देख के बता सकते हो कि क्या ये जो हिस्सा है और ये हिस्सा ये सेम है? जैसे वो बॉक्स का मैंने बनाया था, क्या ये हिस्सा और ये हिस्सा सेम है? नहीं है ना, अलग अलग है ना। इसमें हो सकता है ये ये डिजाइन अलग दिख रहा है आपको, इसमें ये डिजाइन थोड़ा अलग दिख रहा है, समझ लो इसको मैं ऐसा बना देता हूँ, प्लेन बना देता हूँ। चलो यहाँ पे अब देख के बताओ, अब दिख रहा है क्या सेम?
नहीं दिख रहा है ना, ये अलग दिख रहा है, ये अलग दिख रहा है, यानी लेफ्ट और राइट अलग अलग दिख रहे हैं। और चाहे मैं इसको यहां से भी काटूं, वर्टिकल भी काट दूं, ये तो हॉरिजॉन्टल काटा, वर्टिकल भी अगर मैं काट दूं, ठीक है ना, हॉरिजॉन्टल काटा मतलब पहले वर्टिकली काटा था, अब हॉरिजॉन्टल भी काट दूं मैं यहां पे, तो भी वो सेम नहीं दिखेंगे। इस ये वाले जो हिस्से है, ये देखो ऊपर वाला हिस्सा जो है और नीचे वाला हिस्सा जो है वो आपको अलग दिख रहा है। क्यों? क्योंकि ये सिमेट्रिकल नहीं है। तो ऐसे टाइप के एनिमल्स जब उसको हम लोग चाहे हॉरिजॉन्टली कट कर ले चाहे वर्टिकली कट कर ले, जब दोनों के दोनों हिस्से लेफ्ट राइट वाले या फिर ऊपर नीचे वाले हिस्से जब दोनों से अलग अलग दिखेंगे, मैच नहीं होंगे, तो वो टाइप के एनिमल्स का जो बॉडी सिमेट्री होता है उसको क्या कहेंगे, असिमेट्रिकल बॉडी। मतलब उनके पास, ऐसे एनिमल्स के पास कौन सी बॉडी है, असिमेट्रिकल बॉडी है, सिमेट्री नहीं है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं ये पहला टाइप आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं दूसरे की तरफ जो कि है radial symmetry. Second one radial symmetry, ठीक है, रेडियल सिमेट्री। अब ये जो रेडियल सिमेट्री है ये एग्जैक्टली क्या होता है इसको हम डिस्कस करेंगे, लेकिन आप थोड़ा नाम देखो पहले, रेडियल सिमेट्री, आपको नाम से थोड़ा ज्योमेट्री याद आ जाएगा। सिमेट्री ये रेडियल जो लिखा है मैंने, ये रेडियल से आपको एक वर्ड याद आ जाएगा जो कि ज्योमेट्री में हमने देखा है सर्कल के अंदर। रेडियल मतलब रेडियस, आपने देखा है कोई एक सर्कल होता है, सर्कल के अंदर एक सेंटर पॉइंट होता है, सेंटर पॉइंट से जब ऐसा लाइन बनती है सर्कल की तरफ उसको बोलते हैं रेडियस, करेक्ट है। तो यहां पे जो रेडियल सिमेट्री है इसका मतलब यही है कि ऐसे एनिमल अगर मैं उसको सेंटर से हर जगह काटूं इस प्रकार, जैसे कि मैं सर्कल को काट रहा हूं, तो उसके हर जो पार्ट रहेंगे, चाहे ये हिस्सा, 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 हर पार्ट जो होंगे वो सेम दिखेंगे। जैसे कि बेस्ट एग्जांपल पिज्जा समझ लो, मैं एनिमल की बात नहीं कर रहा हूं, एनिमल में बाद में आऊंगा, लेकिन आपको समझाने के लिए कि रेडियल सिमेट्री क्या होता है पहले पिज्जा का एग्जांपल कंसिडर कर लो। ये पिज्जा जैसा दिख रहा है, समझ लो ये पिज्जा है। तो पिज्जा में क्या करते हैं, जब पार्सल आप लेते हो तो वो लोग ऐसा वो रोलर से काट के देते हैं। तो क्यों काट के देते हैं? ताकि कोई भी बंटवारा अच्छे से हो जाए और लोग झगड़ा ना करे, करेक्ट है, आपने देखा होगा। तो यहां पे भी आप जब देख रहे होंगे कि इसको मैंने इस प्रकार सेंटर से काटा है कि हर हिस्से जो है सेम दिख रहे हैं मुझे, ठीक है। तो मैं क्या बोलूंगा कि ये जो होगा वो रेडियल सिमेट्रिकल बॉडी होगा, यानी ये एनिमल का रेडियल सिमेट्रिकल बॉडी होगा। अब एग्जांपल क्या है इसके, ऐसे कौन से एनिमल है यार जिसका ऐसा बॉडी होता है? स्टारफिश देखा है आपने, स्टारफिश, ठीक है ना, समझ लो ये सेंटर है उसका, तो इस प्रकार उनका एक बॉडी होता है, ठीक है। मैं अच्छे से नहीं बना पाऊंगा, I know I am a very bad drawing, I had a very bad drawing, ठीक है ना, मुझे बहुत अच्छे से डायग्राम बनाने नहीं आता, लेकिन फिर भी मैं यार इतना तो बना लेता हूँ यार कि आपको समझा सकूं यार, इतना भी यार बुराई मत करना मेरी <laughs> डायग्राम में, ठीक है। समझ लो ऐसे स्टार फिश होते हैं, मुझे बहुत अच्छे से बनाने नहीं आ रहे, लेकिन फिर भी देख लो ऐसे कुछ स्टार फिश आपने देखा होगा यार, कोई तो ऐसे वाले भी शेप भी होते हैं, ठीक है ना, ट्रायंगुलर शेप वाले ऐसे भी देखे मैंने, पांच ही होते हैं उसमें, एक दो तीन, ये चार और एक इधर बना पांच, इस प्रकार स्टारफिश। ये दिख रहा है, ये थोड़ा ज्यादा अच्छे से दिख रहा है, ये तो पंखा लग रहा है, ठीक है। तो ये समझ लो स्टारफिश है। तो स्टारफिश के अगर ये बीच में से अगर मैं काटूं, इसको इधर से काटूं, इसको इधर से काटूं, तो हर जगह से काटूंगा तो ये जो हिस्सा है, यानी कि ये जो है, ये अलग अलग जो निकल के आएंगे, ये जो अलग अलग निकल के आएंगे, ये सेम ही दिखेंगे ना, ठीक है ना, सेम ही दिखेंगे ना। तो ऐसे टाइप के सिमेट्री को हम लोग क्या बोलते हैं, रेडियल सिमेट्री। और इसमें जो एग्जांपल्स होते हैं, जैसे मैंने बोला, वो होता है दोस्तों स्टारफिश, ठीक है ना, starfish is the best example, आप इसको याद रख सकते हो, ठीक है ना, स्टारफिश। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि जो दूसरा कैटेगरी है रेडियल सिमेट्री वाला, ये भी आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं तीसरे की तरफ, यानी कि तीसरा टाइप का कौन सा बॉडी सिमेट्री है, तो उसका नाम है दोस्तों सिमेट्रिकल। बहुत सिंपल वाला, जिसको हम लोग बोलते हैं bilateral, bilateral symmetry, bilateral symmetry. इसको मैं मिटा देता हूं, इसका काम नहीं है अभी। <coughs> ओके, समझ में आ रहा है दोस्तों? उम्मीद कर रहा हूं बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा होगा आपको सब चीज। चलिए ओके, ध्यान से देखते रहो यार, बहुत ही मजेदार है, ठीक है। बाइलेटरल सिमेट्री, अब इसका क्या एग्जांपल हो सकता है और इसका मतलब क्या होता है? देखो बाइलेटरल का मतलब होता है सीधा सीधा काट देना। जैसे कि बेस्ट एग्जांपल मैं खुद का ले लेता हूं, ह्यूमन बीइंग है ना मैं, मैं ह्यूमन बीइंग हूं, इंसान हूं ना मैं। अगर मैं यहां से अपने आप को बीचों बीच से काट लूं, देखो बीचों बीच से अगर यहां से मैं काट लूं, काट लूं, काट लूं, पूरा पूरा काट लूं, तो मेरा क्या लेफ्ट वाला पार्ट और राइट वाला पार्ट सेम होगा? ये सेम होगा ना यार। मेरे इधर भी एक आंख है, इधर भी एक आंख है, इधर एक कान है, इधर भी एक कान है, इधर भी आधे तीत जाएंगे, इधर भी आधे तीत जाएंगे, ठीक है ना। मेरा एक चेस्ट उधर जाएगा, एक चेस्ट इधर आएगा, करेक्ट है। मैं बीच में से काटूंगा, मेरा एब्डोमेन जो है, मेरा पेट जो है आधा इधर कट के आएगा, आधा इधर कट के आएगा, किडनी जो है इधर आएगा, किडनी इधर आएगा। समझ में आ रहा है दोस्तों? अब आप बोलोगे हार्ट तो अलग अलग जाएगा ना यार, वो बहुत ही एक्सेप्शनल केस है, लेकिन फिर भी बाहर से दिखने में, अंदर की तो छोड़ दो ना यार, बाहर से दिखने में अगर मैं काटू इसको पूरा हाफ हाफ, तो लेफ्ट वाला हिस्सा और राइट वाला हिस्सा बाहर से दिखने में क्या दिखेंगे? सेम दिखेंगे। तो ऐसे टाइप का जो सिमेट्री होता है इसको बोलते हैं बायलेटरल सिमेट्री। यानी कि कोई भी ऑब्जेक्ट को समझ लो काटो, जैसे कि बेस्ट एग्जांपल अभी मैं बना तो नहीं पाऊंगा, कोई भी एनिमल ले लो यार, बहुत खराब ड्राइंग है मेरी, ये हाथी समझ लो, ठीक है ना, <laughs> ठीक है, बहुत खराब बना रहा हूं। तो इसको अगर मैं समझ रहे हो थ्री डी एंगल में देखो, इसको मैं अगर ऐसा काटूं, यानी कि ऐसा, ठीक है ना, ये ऐसा थ्री डी में होंगे, तो इसको मैं अगर ऐसा काट रहा हूं तो इस तरफ का पार्ट और इस तरफ का पार्ट, ठीक है ना, सेम ही होगा ना, समझ में आ रहा है? तो वो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं, उसको बोलते हैं हम लोग बायलेटरल सिमेट्री, ठीक है, बायलेटरल सिमेट्री बोलते हैं, ठीक है। डायग्राम पे हंसना मत, पहले बोल दे रहा हूं, ठीक है। चलो क्लियर है, बायलेटरल सिमेट्री समझ में आ गया। आओ एग्जाम्पल पे आओ। अब एग्जाम्पल क्या क्या हो सकता है, बहुत सारे एग्जाम्पल्स है, जैसे कि जो भी आप चाहते हो दे सकते हो, ह्यूमंस दे दो, ह्यूमन बींग्स, ठीक है ना, फिश हो गए, बहुत सारे एग्जाम्पल है, एक्सेट्रा, गोट, गाय, भैंस, बकरी, जो भी देना है आप दे सकते हो, ठीक है। This is the best example for bilateral symmetry. Clear है? उम्मीद करता हूं कि यार ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा दूसरा, मतलब बी, बॉडी सिमेट्री, दूसरा टाइप का हमने animal Classification देखा। लेकिन ऐसे कितने पढ़ रहे हैं, और तीन पढ़ने। पहला हमने देखा ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, दूसरा हमने देखा बॉडी सिमेट्री, अब तीसरा हमें देखना है सी, जिसका नाम है जर्म लेयर्स, यानी कि तीन तीन जर्म लेयर्स होते हैं, वो क्या होता है वो डिस्कस करेंगे। इसको मैं मिटा देता हूं। उम्मीद करता हूं कि ये दूसरा कैटेगरी जो है हमारा क्लासिफिकेशन का, ये आपको समझ में आ रहा होगा। तो और आप देख भी पा रहे होंगे दोस्तों कि कितना ये सब डीप में दिया हुआ है, ठीक है ना, हर चीज हम आपको डीप में बता रहे हैं और क्लासिफिकेशन के अंदर क्लासिफिकेशन घुसते आ रहे हैं, ठीक है। तो ये जो न्यू क्राइटेरिया है इसका हम आ चुके हैं सी, यानी कि तीसरा कैटेगरी। तीसरा कैटेगरी ये है कि according to the germ layer, ठीक है ना, जर्म लेयर क्या होता है, जर्म लेयर। अब जर्म लेयर का मतलब क्या होता है, इसमें भी दो कैटेगरी है। पहला जो कैटेगरी है वो है दोस्तों डिप्लोब्लास्टिक, डिप्लोब्लास्टिक, ठीक है। तो डिप्लोब्लास्टिक क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि जो जर्म लेयर है, जर्म लेयर का मतलब होता है स्किन के अंदर लेयर्स का होना। जैसे कि आपकी ये चमड़ी है, ये चमड़ी आपकी दिख रही है, ये चमड़ी कहीं पे भी ले लो आप, चमड़ी ले लो, तो वो जो स्किन जो दिख रहा है आपको, स्किन मतलब पूरा का पूरा ये, इसके अंदर ना लेयर्स होते हैं बहुत सारे। आपको देखा होगा कभी कभी चोट लग जाता है, आपको छिल जाता है, तो एक लेयर छिलता है तो उसके पीछे दूसरा लेयर भी होता है ना। ऐसा नहीं है ना कि आपको छिल गया तो सीधा हड्डी दिखने लगा, ऐसा तो होता नहीं है। तो ये स्किन जो है काफी मोटी होती है, इसके अंदर लेयर्स होते हैं। ये क्या है, ये पूरा लेयर से भरा हुआ है और बेसिकली दो या फिर तीन टाइप के लेयर्स होते हैं। तो जो दो टाइप का जो लेयर रहता है इसको बोलते हैं डिप्लोब्लास्टिक। अब कौन कौन से लेयर्स होते हैं उसमें मैं बताऊंगा, लेकिन पहले ये चीज समझ लो। डिप्लो, डिप्लो का मतलब होता है दो, डिप्लोब्लास्टिक है इसीलिए इसके अंदर दो लेयर, और वो दो लेयर कौन से कौन से होते हैं सबसे पहले समझ लो कि अगर किसी के अंदर सिर्फ दो लेयर है, सबसे बाहर वाला लेयर जो होता है उसको बोलते हैं एक्टोडर्म। सबसे बाहर वाला लेयर जो होता है ऊपर का लेयर, जैसे कि समझ लो ये स्किन का मैंने काट के टुकड़ा निकाला, तो सबसे बाहर वाला जो लेयर रहेगा, मैं बता देता हूं आपको, समझ लो कि ये समझ लो ऊपर का लेयर, टॉप, टॉप वाला लेयर, ठीक है ना। मैंने एक स्किन का टुकड़ा को कट करके निकाल दिया, ठीक है ना। <coughs> ठीक है, रुक जाओ एक में, देखो थोड़ा दो सेकंड का टाइम दे दो, मैं आपको ये डायग्राम बहुत अच्छे से बता के दिखाता हूं, ठीक है, समझ लो इसको अच्छे से, ठीक है। और ये अब तीन लेयर दिख रहे हैं आपको, एक ये वाला लेयर, एक ये वाला लेयर, एक ये वाला लेयर। तो ये जो लेयर दिख रहा है सबसे बाहर वाला रहेगा, जिसको हम लोग बोलते हैं एक्टोडर्म। सबसे बाहर ऊपर की तरफ का जो लेयर रहेगा इसको बोलेंगे एक्टोडर्म। बीच का लेयर को बोलते हैं दोस्तों मीजोडर्म, क्या बोलते हैं, मीजोडर्म। और एक सबसे अंदर वाला लेयर जो आपको ये दिख रहा है इसको बोलते हैं एंडोडर्म। नाम से ही पता चल जाएगा, एंडोडर्म यानी अंदर का रहेगा तो एंडोडर्म, बीच का रहेगा तो मीजोडर्म, बाहर का रहेगा तो एक्टोडर्म। तो अब आते हैं मुद्दे के ऊपर। मुद्दा यह है कि जर्म लेयर दो प्रकार के हो सकते हैं कोई भी एनिमल के अंदर। तो अगर वो डिप्लोब्लास्टिक है तो डिप्लोब्लास्टिक है मतलब उसके अंदर सिर्फ दो लेयर है। कौन से दो लेयर रहेंगे, ऊपर वाला और नीचे वाला, यानी कि अंदर वाले और बाहर वाले, यानी कि एक्टोडर्म और एंडोडर्म, यही दो लेयर उसके अंदर प्रेजेंट रहेंगे। तो ऐसे टाइप के एनिमल्स को हम लोग क्या बोलेंगे, डिप्लोब्लास्टिक जर्म लेयर वाले एनिमल, ठीक है, क्लियर है। एग्जांपल्स क्या है डिप्लोब्लास्टिक में, जैसे कि जितने भी क्निडारियंस कैटेगरी के फाइलम वाले आते हैं ना, एग्जांपल क्निडारिया, ये जो क्निडारिया कैटेगरी के जितने भी एनिमल्स होंगे वो सब के सब किसमें आ जाते हैं, डिप्लोब्लास्टिक में आ जाते हैं। किसके अंदर, एक्टोडर्म और एंडोडर्म, यानी कि ऊपर का लेयर और अंदर का लेयर, सिर्फ दो ही लेयर प्रेजेंट होते हैं उनकी बॉडी के अंदर, स्किन के अंदर, ठीक है। अब एक और जो दूसरा टाइप का जो जर्म लेयर है जिसको हम लोग बोलते हैं, नाम से पता चल जाएगा आपको, ट्रिप्लोब्लास्टिक। एक देखा डिप्लोब्लास्टिक, अब एक देख रहे हो ट्रिप्लोब्लास्टिक जर्म लेयर। तो ट्रिप्लो नाम से पता चल गया कि इसमें तीनों के तीनों जर्म लेयर प्रेजेंट रहेंगे, यानी कि एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म, यानी कि ऑल थ्री लेयर्स, जितने भी तीन लेयर्स होते हैं, कौन कौन से होते हैं, बाहर रहेगा एक्टोडर्म, बीच में रहेगा मीजोडर्म और अंदर रहेगा एंडोडर्म। तो जितने भी लेयर्स होते हैं ये तीनों के तीनों लेयर्स ऐसे टाइप के एनिमल्स में प्रेजेंट होते हैं। तो समझ जाना, कोई भी एनिमल्स आप ले लो, उसका स्किन आपने काट के देखा और उसमें देखा कि तीन तीन लेयर दिख रहे हैं आपको, तो समझ जाना कि वो कौन सा टाइप का एनिमल है, ट्रिप्लोब्लास्टिक जर्म लेयर वाला एनिमल है। और इसका एग्जाम्पल होते हैं जितने भी आपके आ, जो बड़े बड़े एनिमल्स होते हैं, बेस्ट एग्जांपल ह्यूमन बींग्स वगैरह हो गए, जितने भी बड़े सब एनिमल्स होते हैं ये सब इस कैटेगरी में आ जाते हैं, यानी कि ट्रिप्लोब्लास्ट वाले कैटेगरी में आ जाते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि यार ये चीज आपको बड़ी आसानी से बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। क्लियर है? तो ये था हमारा तीसरा, यानी कि जो क्राइटेरिया हम animal Classification का पढ़ रहे थे, इसमें तीसरा कंडीशन। क्लियर है? अब पढ़ेंगे चौथा कंडीशन, ठीक है ना, पांच तक पढ़ना याद रखो दोस्तों। तो अब आ रहे हैं चौथे के ऊपर, और अब थोड़ा सा सिंपल हो रहा है, अब थोड़ा सा छोटा छोटा हो रहा है, ठीक है, टेंशन मत लेना, बस बने रहो, ठीक है। सिर्फ दो बाकी है, इसको भी हम लोग फटाफट से कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। और आप लोग नोट डाउन भी कर सकते हो अगर आप चाहोगे तो, ये सब चीज जो मैं लिखाता हूं आप इसको नोट डाउन कर सकते हो, या फिर वीडियो को पॉज करके थोड़ा आगे पीछे स्क्रॉल करके जब भी आपको अच्छा व्यू दिखेगा बोर्ड का तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। चलिए <coughs> अब आते हैं हम चौथे की तरफ, फोर्थ की तरफ। जैसा मैंने बोला कि फोर्थ जो है हमारा जो मेथड है क्लासिफिकेशन का, उसका नाम है दोस्तों बॉडी कैविटी के हिसाब से, ठीक है ना, बॉडी कैविटी। तो बॉडी कैविटी, और इसको एक और नाम से जाना जाता है दोस्तों सीलम, सीलम बोलते हैं इसको, सीलम, बराबर है spelling C O E L O M, ठीक है ना, C O E L O M, coelom कहते हैं इसको, ठीक है, ये ठीक है। अब देखो सीलम क्या होता है, बॉडी कैविटी क्या होती है। तो आपको एक चीज बता दूं सबसे पहले कि बॉडी कैविटी का मतलब क्या होता है। बॉडी कैविटी का मतलब होता है कि हमारे अंदर के जो ऑर्गन्स है और हमारा जो बाहर का जो स्ट्रक्चर है उसके बीच में कुछ अगर गैप होता है तो उसको बोलते हैं कैविटी। करेक्ट है, हर एक ऑर्गेनाइजेशन में, ऑर्गेनिज्म में होता होगा, जरूरी नहीं है। मतलब कुछ ऑर्गेनिजम्स, कुछ <coughs> जंतु जीव ऐसे होते हैं जिनके बॉडी के अंदर के जो ऑर्गन्स होते हैं और उस और बाहर का जो लेयर होता है उनके बीच में कोई भी गैप नहीं होता, एकदम चिपके हुए रहते हैं। लेकिन कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं, कुछ ऐसे जीव जंतु भी होते हैं जिनके बॉडी के अंदर कुछ गैप होता है, जिसमें अंदर कुछ कैविटी प्रेजेंट होती है, कुछ खाली जगह प्रेजेंट होती है, उसको बोलते हैं हम लोग बॉडी कैविटी या फिर सीलम। तो इस हिसाब से कैटेगराइज अगर मैं करूं तो टोटल यहां पे भी तीन कैटेगरीज होते हैं। तो सबसे पहला जो कैटेगरी है जो हमें पढ़ना है, जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों, क्या बोलते हैं, ट्रू सीलोमेट्स। क्या बोलते हैं, true coelomates, T R U E, true coelomates, मतलब एक टाइप के एनिमल है, कैटेगरी है जिसको हम लोग ट्रू सीलोमेट्स बोलते हैं। तो पहले ट्रू सीलोमेट्स की अगर मैं बात करूं, ये ऐसे टाइप के एनिमल्स होंगे, मतलब कुछ टाइप के ऐसे एनिमल्स होंगे जिनके बॉडी के अंदर सही में अच्छे से प्रेजेंट होगा स्पेस, स्पेस बहुत ही अच्छे से अगर प्रेजेंट होगा, यानी कि उनके इंटरनल ऑर्गन्स के बीच में और बॉडी का जो कैविटी है बाहर का, नॉट कैविटी माफ करना, बॉडी का जो बाहर का जो लेयर है बॉडी का, मैं देखो अगेन रिपीट कर रहा हूं, अंदर के ऑर्गन्स, बॉडी का एक अंदर ऑर्गन है, समझ लो कि ये ऑर्गन है, ये बॉडी का अंदर का ऑर्गन है और ये बॉडी का बाहर का लेयर है, तो इसके और इसके बीच में गैप दिख रहा है आपको, ये इतना बड़ा गैप दिख रहा है व्हाइट कलर का, ये पूरा एक गैप है ना। तो अगर ये गैप प्रेजेंट है तो ऐसे टाइप के एनिमल्स को हम लोग क्या बोलेंगे, ट्रू सीलोमेट्स बोलेंगे। और इसका एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं, बेस्ट एग्जाम्पल होता है, बेस्ट एग्जाम्पल इज एनेलिडा, ठीक है ना, यहाँ पे एनेलिडा बोल सकते हैं हम लोग। एनेलिडा मतलब क्या होता है आपका अर्थवर्म वगैरह इस कैटेगरी में आ जाते हैं। तो एग्जाम्पल मैं लिख देता हूं, ठीक है ना, एग्जाम्पल इज एनेलिडा, क्लियर है? अब ठीक है, समझ में आ रहा है दोस्तों धीरे धीरे, बहुत सिंपल है ये, उसको याद रखना बहुत ज्यादा सिंपल है। तो ट्रू सिलोमेट्स यानी कि इनके बॉडी के अंदर कैविटी प्रेजेंट है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ट्रू सिलोमेट्स बोलेंगे। एग्जांपल है इसका एनालिडा। अब दूसरे की बात कर लेते हैं, दूसरा कैटेगरी होता है असिलोमेट्स, ठीक है ना, असिलोमेट्स, इसका स्पेलिंग बार चेक कर लेते हैं। असिलोमेट्स का ए सी ओ ई, ठीक है ना, A C O E L O M A T E S, इसको बोलते हैं हम लोग असिलोमेट्स। अब ये असिलोमेट्स का मतलब नाम में ही देखो अ लग गया, मतलब ये ट्रू कैविटी इसके अंदर प्रेजेंट नहीं होगा, यानी कि ऐसे ऑर्गेनिज्म, ऐसे जीव जंतु जिनके अंदर के स्पेस के अंदर ये जो बॉडी का जो कैविटी है, सॉरी बॉडी का जो ऑर्गन्स है और इसके बॉडी का जो लेयर है, इस, इसके बीच में कोई भी स्पेस ही प्रेजेंट नहीं है, खाली जगह प्रेजेंट ही नहीं है, बॉडी कैविटी प्रेजेंट ही नहीं है, इसीलिए इसको कहा जाता है असिलोमेट्स। और एग्जांपल के तौर पे अगर मैं बात करूं असिलोमेट्स का, तो ये है दोस्तों फाइलम पोरीफेरा, यानी स्पॉन्ज वाले जितने भी एग्जांपल रहेंगे ना, फाइलम पोरीफेरा जो पहला फाइलम है ना नॉन कॉर्डेटा का, वो ये टाइप के एनिमल्स रहेंगे। तो फाइलम पोरीफेरा के जितने भी एनिमल्स रहेंगे वो असिलोमेट्स होते हैं, यानी कि इनके अंदर के ऑर्गन्स और बाहर के इसमें कोई भी स्पेस प्रेजेंट नहीं होता, यानी कि पूरा उसी से बने होते हैं वो लोग, कोई भी स्पेस यानी कि बॉडी कैविटी प्रेजेंट नहीं होती, एब्सेंट होती है, इसीलिए इसको असिलोमेट्स कहा जाता है। लेकिन यार एक और कैटेगरी का इसमें क्लासिफिकेशन है जिसको बोलते हैं सीडोसिलोमेट्स। सीडोसिलोमेट्स, देखो नाम खतरनाक है लेकिन याद रखना है, सीडोसिलोमेट्स बोलते हैं। तो सीडो का मतलब होता है फॉल्स, फॉल्स मतलब झूठा बोलते हैं ना, ये गलत है, फॉल्स है, ट्रू एंड फॉल्स खेला आपने, ये ट्रू सिलोमेट्स था, ये फॉल्स सिलोमेटेड, सूडो सिलोमेट्स बोलते हैं। तो ये होता क्या है, तो सबसे पहली बात बोलूं कि जैसे मैंने बोला कि ट्रू सिलोमेट्स में क्या होता है कि बॉडी कैविटी प्रेजेंट होती है, कहीं ना कहीं दोनों के बीच में स्पेस प्रेजेंट रहता है, लेकिन इसमें स्पेस प्रेजेंट होता है लेकिन वो ठीक से डेवलप नहीं हुआ रहता है, बहुत ही अच्छे से प्रेजेंट नहीं होता है, यानी कि कहीं ना कहीं वो है लेकिन वो थोड़ा झूठा है, यानी कि कहीं ना कहीं वो क्या है, वेल डेवलप नहीं है। तो ऐसे टाइप के ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, जीव जंतु होते हैं, वो सीडोसिलोमेट्स कहलाते हैं। एग्जाम्पल है इसका एस्केलमेंथिस, यानी कि जितने भी टाइप के एस्केलमेंथिस जो फाइलम है ना, एस्केलमेंथिस टाइप के जो फाइलम के एनिमल्स जो होंगे ना, वो सब इसी कैटेगरी के अंदर आ जाते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये टाइप का क्लासिफिकेशन भी आपको समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा फोर्थ बॉडी कैविटी के हिसाब से, यानी सीलम के हिसाब से, यानी बॉडी कैविटी प्रेजेंट है तो ट्रू सिलोमेट्स है, एग्जांपल एनेलिडा। अगर बॉडी कैविटी प्रेजेंट नहीं है बिल्कुल भी तो उसको बोलेंगे असिलोमेट्स, एग्जांपल पोरीफेरा। और अगर बॉडी कैविटी प्रेजेंट है लेकिन वो वेल डेवलप नहीं है, ठीक से प्रेजेंट नहीं है, तो इसको हम लोग बोलेंगे सीडोसिलोमेट्स, एग्जांपल एस्केलमेंथिस। क्लियर हो गया दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं यार ये बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। और अब आ जाते हैं हमारे आखिरी टॉपिक, आज के इस आखिरी टॉपिक की तरफ, जिसका नाम है दोस्तों पांचवा कैटेगरी, पांचवा टाइप का animal classification, बॉडी सेगमेंटेशन। तो ये क्या होता है ये हम देख लेते हैं, फिर इसको स्टडी करने के बाद हम आज का लेक्चर को स्टॉप करेंगे। और उम्मीद करता हूं कि ये चारों तरीका आपको, चारों मेथड जो था क्लासिफिकेशन का, ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब आगे हम लोग आखिरी छोटा सा बचा हुआ यार पांचवा मेथड देख लेते हैं इसको, फिफ्थ, जिसका नाम है बॉडी सेगमेंटेशन। बॉडी सेगमेंटेशन, ठीक है, तो ये बॉडी सेगमेंटेशन क्या होता है, बहुत ही सिंपल है याद रखने के लिए। जैसे कि नाम में दिख रहा है बॉडी सेगमेंटेशन, मतलब बॉडी में कुछ सेगमेंट्स का बनना, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे एनिमल्स हैं, इनकी जो बॉडी होती है अलग अलग सेगमेंट्स में डिवाइड हो जाती है। जैसे कि मैं एग्जांपल के तौर पे ना एक यहाँ पे बना रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ बनाने की, ठीक है ना। ये एक समझ लो अर्थवर्म है, तो आपने देखा होगा अर्थवर्म में, तो इसमें पूरा का पूरा बॉडी में ना ऐसा लाइन लाइन होता है, ठीक है ना। पूरे बॉडी के अंदर क्या होता है, ऐसे लाइन लाइन्स प्रेजेंट होते हैं। ये मैं पूरा तो कंप्लीट नहीं कर पाऊंगा मुझे लगता है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ, चलो दूर दूर बना देता हूँ। इस प्रकार से इनके पूरे बॉडी में लाइन लाइंस प्रेजेंट होते हैं। तो यानी कि क्या है, इनके बॉडी में सेगमेंट्स है। ऐसे आपने बहुत सारे इंसेक्ट देखे होंगे, कीड़े मकोड़े देखे होंगे, बहुत सारे ऐसी सेंटीपीड्स वगैरह भी होते हैं। सेंटीपीड्स आपने देखा होगा, इस प्रकार इसके पैर निकले होते हैं ऐसे, कनखजूरा बोलते हैं शायद हिंदी में, ठीक है ना। तो इस, इसमें भी बहुत सारे सेगमेंट्स ऐसे होते हैं, ठीक है ना। तो वो ऐसा टाइप के एनिमल्स जो होते हैं, जीव जंतु जो होते हैं, उसमें जो बॉडी सेगमेंट्स होता है वो इस हिसाब से होता है, ठीक है। तो उसी को बॉडी सेगमेंटेशन कहते हैं। बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल है, ठीक है। एग्जाम्पल जितने भी एनालिडा एग्जाम्पल जितने भी एनालिडा ग्रुप के एनिमल्स हो जाएंगे। एनालिडा ग्रुप मतलब अर्थवर्म हो गया, ये सब जो रेंगने वाले जो चीजें होती है छोटी छोटी वाली, वो सब इसमें आ जाती हैं, ठीक है। तो इसको ही बोलते हैं हम लोग बॉडी सेगमेंटेशन। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज बहुत ही अच्छे से क्लियर, अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो यही था दोस्तों हमारा टोटल पांच न्यू क्राइटेरिया, पांच मेथड हमने देख लिया, चाहे वो ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे वो बॉडी स्ट्रक्चर सिमेट्री के हिसाब से हो, चाहे वो layers, germ layers, diploblastic, diploblastic का हो, चाहे हमने इसके पहले जो देखा वो हो, और चाहे वो बॉडी सेगमेंटेशन हो, हर चीज हर चीज़ हमने पूरा टोटली आपको करा दिया है आज के इस वीडियो में। तो इतना डीप शायद ही कोई आपको पढ़ाएगा, लेकिन हमने हर चीज़ आपको क्लियर करा दिया। तो उम्मीद करता हूँ यार आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ हमारा आज का वीडियो जो है दोस्तों समाप्त होता है। लेकिन दोस्तों आप लोग के लिए हार नहीं मानना है, आप लोग को कंटिन्यूस पढ़ना है। तो आज आपने पढ़ लिया लेक्चर नंबर थ्री, लेकिन इसके बाद कंटिन्यूस लेकर आ जाऊंगा आपके लिए लेक्चर नंबर फोर, और उसमें हम पढ़ेंगे फाइलम्स, यानी कि जो हमने बात की थी ना, फाइलम पोरीफेरा होता है, निडारिया होता है, सिलेंट्रेटा होता है, प्लेटी हेलमिन्थिस होती है, ये सब इतने सारे एस्केलमिन्थिस होती है ना, आर्थ्रोपोडा, एनालिडा, क्या क्या होता है, वो सभी चीज हम लोग वन बाय वन पढ़ेंगे। यानी कि एक्चुअल में अब शुरू हो रहा है नॉन कॉर्डेटा वाला दस फाइलम, वो खत्म होने के बाद फिर कॉर्डेट्स वाले आएंगे। तो यार ये बहुत ही बड़ा चैप्टर है, कंटिन्यूस रहना और हमारे साथ अच्छे से पढ़ाई करते रहना, आपको हर चीज मिलते रहेंगे हमारे इस चैप्टर के अंदर, वीडियो के अंदर, ठीक है दोस्तों। तो बस आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया, यूजफुल लगा है दोस्तों, तो प्लीज ये वीडियो को लाइक कर देना। आजकल आप, आप लोग लाइक नहीं करते हो यार, दिल से लाइक कर दो यार, बहुत ही अच्छा लगता है जब आप लोग के लाइक्स बहुत ज्यादा जब दिखते हैं तो मुझे भी समझ में आता है कि आप लोग हमारे वीडियोस को पसंद करते हो। तो प्लीज लाइक कर देना एंड शेयर जरूर से कर देना, अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को शेयर करो, बता दो यार कितना बेहतरीन चैप्टर है, इसको बिल्कुल मिस ना करें आप लोग, जरूर से शेयर कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को। एंड साथ में दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर देना, साथ ही में एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.